नमस्कार मियों गरिमा सौगते आपको दस्तक लाइब में आईए बढ़ते बोपाल की खास ख़बरों क्यों ग्रमंति नरोत मिर्ष्वा का बयान न्सी आर्बी के आकड़ों पर बोले मिर्ष्रा हम अपराद छुपाते नहीं है मध्यप्रदेश देश के राजिय में मोबाइल से फायर दर्श करने की सुईदा है महिलाओं के प्रती अपरादों को लेकर फांसी का प्रावदान किया हर जिल्ले में महिला थाना है मेर प्रदेश की कानून में वस्ता आलग तरीके की है करमचारी संगचनों को विश्वास में लेकर नहीं हो का फैसला बोपाल से सल्मान अली की रिपोर्ट बहन ने कि संदर्म में ये बात कही है अभी मेरी उनसे बात को नहीं पाई है यसी चर्चा होती है मैं आपके सामने पुरे हारी होंगो लाहूल आधे नहीं सरकार की उपिश्तर पे उस वेक्ति का वेक्तित्त को नहीं बादा जासकता है वह आवंग जनके नेता जहां सरकार नहीं है वहां भी बड़े उच्छा आशे मनेगा बैसुच्छभी वाले नेता इसलिए सरकार से बज्जोड आण क्या है राहुल गांजी इच्छाधारी हिंदू है सुबदा से ये तोपी और टीका लगाते हैं धार्मित परेटन पर जाते हैं और धार्मित परेटन में जाने के बाद मैं ये इस तरह की बात करते हैं अभी तक मैं मानता था कि बालपन है लेकिन जब संग के वारे में इन्होंने ऐसा बोला तो मन को पीड़ा पी संग को ये क्या समझ पाएंगे मूल पिंड जब किसी संस्था का व्यक्ति का विदेशी होता है तो ये विसंगती रहती है और इसलिए मैं कानून विशेसक्यों से राय लूँगा कि इस विशेपे अफाई यार की जा सकती है क्या और वो खुद क्या कर रहे थे अभी जब मानली भूरिया जी को बोलने नहीं दिया था हम तो उन्हें आंगे बढाने के सदेव से प्रियास करते आए और बढाते हैं ये उने हमेशा दवाने के प्रयास करते हैं जब्या घूनकि जी से बुरुया जी को नहीं बोलने दिया बुरुया जी को लोगों से बोट ले लिये मंत्री बनाने का कहने का और Champions सोलंकिंग के साथ में किया गयाος नहीं मुक्क मंत्री नहीं बनने दिया जमना देवी जी के साथ मैं किया उन्हें नहीं बनने दिया यह दबाते हैं उमंग सिंगार की आवाज को दबाया हम आने बढ़ाते हैं दो फर्क है मुझे अजारों करूण की सड़कों का आज सलान्यास और उद्गाटन करने आ रहे हैं माने मुख्यमंत्री जी भी रहेंगे मेरे प्रभार का जिला है को मैं भी तिंदर में उसकारिक्टन में रहेंगा विश्व के अंदर भारत देश ने चीन को बीट कर दिया सड़क बनाने के मांदर रोज 37 किलो मिटर सड़क बन रही है इस देश के अंदर जी अपने आख में अदूस रिकार्ड निश्य दूप से गड़करी जी को बनाए है हम अपराद छुपाते नहीं है मद्यप्रदेश देश का ऐसा राज है यह यह एफ आई आरे हैं आप बिश्तर पर लेटे लेटे अपना मोवाइल उठाके इफ आई आर कर सकते हैं एफ आई आर आपके दौ और मद्यप्रदेश सबसे पहले सरकार बनते ही हमने यह किया था हमने दुस्ट कर्मियों को फांसी की सजा का प्रावधान मद्यप्रदेश में किया इसमें कन्वेंग्शन बैसी प्रस्षत है अभी तक 38 लोगों को इसमें सजा हो चुकी है फांसी की और आजीवन काराबास की मद्यप्रदेश के अंदर हर जिले के अंदर महला थाना है और हर थाने के अंदर महला डैस के यह प्रदेश अपने आप में अलग पकार से काम इस शेत्र में करना है और जिसके परणाम आपके सामने तेरा लोग ठीक हो करके अपने अपने घरों की और गंतब की और गए हैं 149 एक्टिव केस हमारे मद्ध्य प्रदेश के अंदर अभी तक बने है 0.01 प्रशत संक्रमण दर मद्ध्य प्रदेश में है जबकि ठीक होने की रिकवरी दर मद्ध्य प्रदेश में 98.6 हमारी इस्थिर बनी हुई कल मद्ध्य प्रदेश के अंदर 69,672 सेंपल हमने लिए है जैसा हमने कहा था कि हम 70,000 प्रद्दिन के लगबक सेंपल मद्ध्य प्रदेश में रहने हैं करोना का फन कहीं भी उठाएगा तो उसे कुचल देंगे परड़ाम आपके सामने है जो कमचारी संथर है वो नातुर में गरा रहा है क्योंकि हजारों कमचारी ऐसे हैं जो सेवा निवर्ट हो गए हैं बिना तो कबतर सम्मा हो रहा है बन रही है पांस तारी से समवाई भी हो रही है मानी मुख्यबंतरी शिवराज सिंगी ने पहल करके मध्य तुनेश के अंदर यह समिती बनाई है परसो समिती बनी थी कल बैठक हो गई है सम्मानित सभी मंतरी गर उत्रमोली है और कल की बैठक में प्रिजेंटेशन के साथ ऐसा तई किया है कि हम जो सम्मानित अयाक्स सपाक्स कर्मचारी बन्नों के अन्य समितन्गी है उन्हों सब के साथ चर्चा करके उन्हें विश्वास में लेकि कोई बार्ग निकाले जिस्से कि तत्काल हम इस पर अमल कर सके